हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका स्वागत है my study dost YouTube channel पे। तो कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे और आपका एग्जाम भी अभी स्टार्ट हो चुका है Navy double A and S S R का। इसके अलावा भी आपके Air force के exam जल्द ही शेड्यूल हो चुके हैं। आपको पता ही होगा कि बारह मार्च से आपका exam होने वाला है, तो ऑलमोस्ट दस से बारह दिन ही उसके लिए शेष हैं। तो अपनी तैयारी को अच्छे से करते रहिए और प्रैक्टिस रेगुलरली करते रहिए। तो आज गाइज हम बात करेंगे advance English practice set number eleven के बारे में। दस practice set मैंने अपनी पूरी शिद्दत के साथ में करवाए हैं, पूरी मेहनत उनमें लगाई है। तो आप भी अपनी पूरी मेहनत के साथ उन practice set को अटैम्प्ट कीजिए अगर आपने अभी तक नहीं किए हैं। पहली बार अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो सबसे पहले दस प्रीवियस वीडियो भी जरूर देखना। वीडियो आपके लिए डेफिनेटली हेल्पफुल रहने वाला है। अपना स्कोर मुझे कमेंट करके बताइएगा, कुछ अच्छी चीज़ें भी कमेंट में शेयर कीजिए। उसके अलावा कोई समस्या हो, कोई सुझाव हो आपके पास में, क्या इंप्रूवमेंट की आपको ज़रूरत है, वो सभी चीज़ें आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो बात करते हैं आज की क्लास के बारे में है। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके पास में as usual you know that कि फर्स्ट क्वेश्चन आपका सिनोनिम से रिलेटेड रहता है। तो अल्टरनेटिव आपके पास वर्ड है, इसका सिनोनिम आपको बताना है। इसका मतलब होता है आपके पास में पक्षांतर, ठीक है ना। तो अभी हमें इसका सिनोनिम चाहिए। आंसर आप देखिए यहाँ पे पहला है सब्सटीट्यूट, इसका मतलब भी होता है आपके पास में, या तो आप इसे प्रतिनिधि बोल दीजिए अगर नाउन के रूप में यूज कर रहे हैं। अगर आप इसे वर्ब के रूप में यूज कर रहे हैं तो इसके लिए हम आंसर करेंगे की जगह पे, ठीक है ना। जैसे किसी दूसरे वस्तु की जगह पे किसी और को रख लेना, वो सेम वैसा नहीं है लेकिन उसके जैसा ही है, तो वो उसका सब्सटीट्यूट हो जाता है। अब यहाँ पे अल्टरनेटिव है, इसका सही आंसर हो जाएगा यही ए ऑप्शन। अल्टरनेट आपके पास ऑप्शन दूसरा है। अल्टरनेट होता है हर दूसरा। जैसे देखिए यहाँ पे मैं तीन लाइन खींच रहा हूँ, अब ये पहली लाइन और ये तीसरी लाइन, ये लाइन एक दूसरे के अल्टरनेट है, ठीक है। उसके बाद में देखिए क्यूरिकल, ये आपके पास में है, इसका मतलब होता है निर्णायक। डिवास्टेटिंग है, इस वर्ड का मतलब आपके पास में होता है स्तब्ध रह जाना, यहाँ पे समझ लीजिए कि बर्बाद कर देना। यानी कई बार आपने सुना होगा कि जब क्या होता है कि सब कुछ बर्बाद हो गया तो आप स्तब्ध रह जाते हैं, मतलब ऐसे कैसे रह गए यार, क्या हो गया ये सब, ठीक है ना। तो खैर हमें भावना में नहीं बहना है, जो मीनिंग था मैंने आपको समझाने की कोशिश की। तो I hope आपका ये आंसर सही रहा होगा, कोई बड़ी बात नहीं थी इसको अटेम्प्ट करना, कॉमन सा वर्ड था। I hope सभी ने सही किया होगा। अब देखो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट अभी यहाँ पे आप देखेंगे इसमें आपको अपोजिट वर्ड बताना है। इग्रेगियस आपके पास वर्ड है, इसका मतलब होता है बहुत खराब, ठीक है ना, बहुत ही खराब। उसके बाद में देखिए नोटोरियस पहला वर्ड आपके पास में है। नोटोरियस का मतलब होता है कुख्यात, आपने सुना होगा, या आप इसे बोल सकते हैं बदनाम भी, ठीक है। उसके बाद देखिए मेलवोलेंट है, इसका मतलब होता है द्रोही। उसके बाद में है अल्ट्रिस्टिक, परोपकारी।
और उसके बाद में है मेलिंजर। इसका मतलब होता है, कुछ लोगों को नहीं सुना होगा कि बीमारी का बहाना करते हैं, रोगी बनना चाहते हैं, ठीक है। तो ये आपके पास में है, हमें चाहिए बहुत ख़राब का अपोजिट वर्ड, मतलब बहुत ख़राब तो है तो उसका परोपकारी हो सकता है, परोपकारी को हम सही मानते हैं, तो सी आंसर इसका हो जाएगा। तो आई होप आपका सही हो। अब देखिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट अभी देखिए फॉलोइंग वर्ड में आपको बताना है सब्सटीट्यूट, वन वर्ड सब्सटीट्यूशन। देखिए science dealing with bird life, तो देखिए अलग अलग डिजीज के लिए अलग अलग डॉक्टर होते हैं और उनके अलग अलग नाम होते हैं। जैसे science dealing with bird life, जो बर्ड की लाइफ के साथ डील करता है उसको क्या बोला जाता है। तो देखिए आपके पास फर्स्ट ऑप्शन है जाइमोलॉजी। देखिए देखिए इसको हम बोलते हैं यहाँ पे आपके पास में किण्व विज्ञान, ठीक है ना। उसके बाद में है ओरिनेटोलॉजी। ओरिनेटोलॉजी आपके पास में होता है पक्षी विज्ञान। अब देखिए ये सारी चीज़ें मैंने रूट वर्ड में आपको समझाई थी। देखिए जहाँ पे भी लॉजी वर्ड लग जाए, जहाँ एल ओ जी वाई, ये हमेशा अध्ययन से रिलेटेड होता है, किसी भी चीज़ का हो जाए। अब देखिए जाइमो यानी कि किण्वन का अध्ययन, ओरिनिटो, ओरिनिटो पक्षी के लिए आ जाता है। उसके बाद में देखिए एटिमोलॉजी। अब देखिए एटिमोलॉजी होता है आपके पास में शब्दों का अध्ययन, शब्दों का अध्ययन या इतिहास बोल दीजिए, ठीक है ना। अब शब्दों के बारे में हम जानेंगे तो उसका इतिहास ही जानेंगे, ओके। उसके बाद देखिए फिलियोलॉजी, इसमें भी लॉजी लगा है, फिलियोलॉजी इसका मतलब आपके पास में क्या हो जाता है, भाषा, भाषा शास्त्र, ओके। सो अभी आपको पूछा था science dealing with bird life, तो आपको ऑब्वियसली पता चल गया होगा कि इसका आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा, देखिए यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा आपके पास बी ऑप्शन, ठीक है ना, पक्षी विज्ञान और ओरिनेटोलॉजी। तो बहुत ही अच्छा वर्ड है, इसको याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं next question. Okay so guys next question आपके पास इडियम फ्रेज से है, इन ब्लैक एंड व्हाइट। बहुत ही अच्छी फ्रेज है ये, आप लाइफ में यूज भी करते हैं इसे, लेकिन अगर समझ पाएंगे तभी यहाँ पे जवाब दे पाएंगे। तो देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, with two alternatives in writing और क्लियरली और स्ट्रेनली। तो आंसर इसका मैं आपको बता देता हूँ, इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन इन राइटिंग। देखिए इन राइटिंग आपने सुना होगा लिखित में, जैसे आपके पास में देखिए लिखित में है, लेते हैं हम किसी चीज़ को तो इन ब्लैक एंड वाइट, तो ऐसे नहीं सुना होगा काले पे ब्लैक से लिखते हैं हम लोग, तो ये इस तरह से इसको यूज किया जाता है, ठीक है ना। तो ये इसका आंसर हो जाएगा आपके पास में इन राइटिंग। तो या वाइट पे आप किससे लिखते हैं, वाइट पे ब्लैक पेन से आपने लिख दिया तो वो लिखित में हो गया, इन ब्लैक एंड वाइट ये फ्रेज है, आपको ऐसे ये ऐसे याद रखना होगा। तो देखिए फिर next question. Okay so next question आपके पास में है, इसमें मिस स्प्लेट वर्ड। अभी तक हम पढ़ते थे दस practice set में, उसमें से चार वर्डों में से एक सही होता था, अब इसमें एक गलत है, बाकी तीन सही है, तो वो फाइंड करना है आपको। वर्ड देख लीजिएगा आराम से, इनको चेक कर लीजिएगा, इनका मीनिंग भी बाद में आप सर्च कर लेना, लेकिन अभी आंसर आपको बता देता हूँ। इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, और ये है आपके पास एमेच्योर। इसका सही मीनिंग आपके पास में हो जाएगा A M A T E U R. Amateur का मतलब होता है आपके पास में शौकिया।
किसी भी चीज़ का शौकीन एमेच्योर होता है, ठीक है ना। ये आपके पास में हो जाएगा, यू आर ई लिखा है, ई यू आर होगा ये, थोड़ा सा इसको चेंज करने है आपको, तो ये स्पेलिंग सही नहीं है, तो बी आंसर इसका सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सो गाइस अभी देखिए सिक्स टू टेन आपको फिल इन द ब्लैंक बताना है, मोस्ट सुटेबल वर्ड कौन सा होगा। क्वेश्चन आपके पास में कि how much longer blank this book, तो यहाँ पे आपको बताना है क्या होगा, टेन से रिलेटेड है यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक, सोच समझ के इसका आंसर दीजिएगा। तो इसका सही आंसर आपके पास में हो जाएगा हैव यू नीडेड, और डी ऑप्शन आपके पास में ये है सही जवाब। तो देखिए how much longer have you needed this book, आप इस बुक को कितने टाइम के लिए चाहिए आपको, कितने लंबे समय के लिए, तो इसका मतलब होता है पूरा ये होता है ज़रूरत, ठीक है। तो डी आंसर आपका हो जाएगा। तो आई होप आपका ये सही हो। अब देखिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट अभी देखिए आपके पास में है कि last December the mercury had blank to two degree centigrade in New Delhi. Decrease होगा, रिड्यूस होगा, लोअर होगा या डीप्ड होगा। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसको देखिएगा आराम से। आंसर इसका जो हो जाएगा आपके पास सी ऑप्शन हो जाएगा, डिप्ड। ठीक है, डिप्ड के साथ में हम टू यूज करते हैं और इसका मतलब आपके पास में होता है डुबोया या डूब गई। आप सोच रहे होंगे क्या, देखिए last December the mercury had, जो मरकरी थी वो क्या हुई थी, डिक्रीज हुई थी दो डिग्री से। अब यहाँ पे टेम्परेचर की बात नहीं हो रहा है, दो डिग्री से जो मरकरी होता है वो यहाँ पे डुबोई, डूब गई थी, ठीक है ना। तो डिप्ड टू, टेम्परेचर होता तब तो रिड्यूस होता, ठीक है ना, सॉरी डिक्रीज होता टेम्परेचर होता तो रिड्यूस तो हम उसका साइज कर सकते हैं, साइज थोड़ी ना है कोई टेम्परेचर। तो यहाँ पे मरकरी की बात कर रहा है, देखो उसके अंदर जो भरा हुआ था ना पारा, उसकी बात कर रहा है, तो वो हमारा क्या हुआ था, डूब गया था, मतलब नीचे से ऊपर से नीचे हो गया था, तो वो कम हो गया था उसका स्तर। तो इसके लिए हम यूज यही करते हैं डिप्ड, तो ये ध्यान रखना, सी ऑप्शन इसका आंसर होगा। अब देखिए फिर next question. Okay, next question आपके पास में है कि do you prefer blank on traditional art forms, ठीक है। तो इसके लिए आप देखिए क्या आपका आंसर होगा। इसके लिए आंसर हो जाएगा आपके पास बी ऑप्शन कंटेम्प्ररी, इसका मतलब होता है समकालीन, समकालीन या आप इसे बोल सकते हैं आधुनिक, ठीक है। Do you prefer contemporary on traditional art forms, ठीक है ना। तो आंसर हो जाएगा आपके पास बी। तो यहाँ पे कौन चीज़ें प्रेफर करेंगे जो आधुनिक अभी चल रही हैं, प्रचलित हैं, कंटेम्प्ररी, ठीक है। तो ये चीज़ें ट्रेडिशनल के लिए हम आर्ट फॉर्म में प्रेफर करेंगे। तो B answer is the correct. आप देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट अभी यहाँ पे देखिए the Paralympics is competition for the, the Paralympic is competition for, किसके लिए एक पैरालंपिक कंपटीशन होता है, ठीक है ना, पैरालंपिक्स। तो ये ध्यान से देखिएगा इसका आंसर आपके पास में क्या होगा। तो इसका सही आंसर आपके पास में हो जाएगा for the disabled, ठीक है ना। डिसेबल्ड का मतलब होता है विकलांग, विकलांग लोगों के लिए पैरालंपिक्स होता है, कंपटीशन नाम है पैरालंपिक्स। तो ये देखिए वन वर्ड के रूप में भी आपको काम कर रहा है, ठीक है। तो ये ध्यान रख लेना है, किसी भी तरीके से आपसे पूछा जा सकता है फिल इन द ब्लैंक को वन वर्ड में। अब बस इसने आपको सीधा कुछ नहीं बोलना था, यही पूछना था और इसके लिए आपका आंसर यही आता, सी ऑप्शन करेक्ट होगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट अभी यहाँ पे आप देखिए the worker use blank to patch up the hole in the wall. तो देखिए वर्कर जो है होल जो होते हैं वॉल यानी कि दीवार के अंदर, उनको पैचअप यानी कि भरने के लिए किसका यूज करेंगे, सीमेंट का, सैंड का, ग्रास का या सॉइल का। पहले भी शायद ये क्वेश्चन ऐसा आ चुका है, तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, सीमेंट, ठीक है ना। सीमेंट से ही हम पैचअप करते हैं तो बी आंसर आपका हो जाएगा। सो गाइज अभी देखिए क्वेश्चन 11 टू 13 एरर से रिलेटेड हैं और आई होप आपको एरर के क्वेश्चन डेफिनेटली बन रहे होंगे। देखिए क्वेश्चन क्या है, every boy and every girl were given a packet of sweets या नो एरर। अब इसमें ध्यानपूर्वक देखो कि कहाँ पे एरर हो सकता है, ऐसे एरर आपको कॉमनली मिलेगी हर जगह पे। तो यहाँ पे देखिए इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। यहाँ पे जो वर है इसकी जगह वाज होना चाहिए। अब क्यों होना चाहिए, देखिए जब भी मैंने आपको बताया ईच एंड एवरी लग जाए ना तो वहां पे समझ लो सिंगुलर होगा sentence. Each boy and each, each boy and every girl, तो यहाँ पे वर की जगह वाज होगा क्योंकि ईच एंड एवरी के साथ हमेशा सिंगुलर फॉर्म का यूज होता है, तो ये ध्यान रख लेना है, आंसर हो जाएगा वाज। ओके, उसको देखो neither the girl nor her parents was present to the to receive the award. तो यहाँ पे बताना आंसर क्या होगा, यहाँ पे आंसर हो जाएगा वही बी ऑप्शन। यहाँ पे वाज की जगह पे वर यूज होगा। अब इस बार क्यों होगा, देखिए जब भी आपको यहाँ पे क्या हो कंजंक्शन कौन सा, ईदर या ईदर और हो या नाइदर नोर हो, तो इस केस में जो होता है ना वर्ब जो है वर्ब के बाद वाले सब्जेक्ट से हम एग्री करते हैं। तो इसमें जो हर पेरेंट्स है इसका जो सब्जेक्ट है इसके बाद में आया है तो वर्ब इसी सब्जेक्ट के अनुसार लगेगा, ठीक है ना। हर पेरेंट्स, अब देखिए पेरेंट्स में दो होते हैं, अगर पेरेंट बोलते हैं या तो माँ हो सकता है या पिता हो सकता है, लेकिन पेरेंट्स में माता पिता दोनों, तो इसके हिसाब से हमें वर यूज करना है। दो हो गए माता और पिता, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है, जब भी देखो फिर से बता देता हूँ, या तो नाइदर नोर हो या इधर और हो, इस केस में हमेशा वर्ब से पहले वाले, ठीक है ना, उस सेंटेंस के जो सब्जेक्ट है उसके हिसाब से ही आपको वर्ब लगाना होता है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रख लेना है, हर पेरेंट्स के हिसाब से लगाएंगे तो पेरेंट्स एस लगा हुआ है इसमें, पेरेंट होता तो सिर्फ माता या पिता, लेकिन पेरेंट्स है इसमें माता पिता दोनों आएंगे, तो वर्ब होगा यहाँ पे। ओके, तो मैंने अच्छे तरीके से समझा दिया आपको। अब देखो each of these body play games या नो एरर, तो इसमें देखो आराम से इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा, आपने सोच लिया होगा बी ऑप्शन। इसमें यहाँ पे जो प्ले यूज हुआ है इसकी जगह आप यूज करना है प्लेस, ठीक है ना, या आप यहाँ पे हैज प्लेड भी यूज कर सकते हैं।
ठीक है, तो यहाँ पे क्योंकि जो ईच है, ईच के साथ हम सर सिंगुलर वर्ब लेगा, और यहाँ पे जो प्लेज है या हैज प्लेड है, यहाँ पे जो प्रेजेंट परफेक्ट है थर्ड पर्सन, ये सिंगुलर के अनुसार है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे ध्यान रखनी थी। अभी बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14 एंड 15 के बारे में। तो इसमें आपको बताना है कि जो अंडरलाइन किया गया वर्ड है इसकी जगह पे क्या इंप्रूवमेंट किया जा सकता है। देखिए क्वेश्चन आपके पास है, Meera told her brother that she had made a mistake. तो यहाँ पे टोल्ड की जगह पे सेड होगा, प्लीडेड होगा या एडमिटेड टू होगा या नो इंप्रूवमेंट। तो इसके लिए देखिएगा बहुत बार पूछा जाता है ऐसा question, fill in the blank में भी पूछा जा सकता है कहीं पे भी, तो ये आपको ध्यान रख लेना है। इसका जो आंसर हो जाएगा आपके पास सी ऑप्शन हो जाएगा एडमिटेड टू, ठीक है ना। यहाँ पे टोल्ड के स्थान पे एडमिटेड टू होगा, अपनी गलती स्वीकार कर लेना, इसका मतलब होता है एडमिटेड टू, अपनी गलती स्वीकार कर लेना का प्रयोग होगा। Meera told her brother that he has made a mistake, ठीक है ना। तो एडमिटेड, यहाँ पे आपको admitted to her brother that she had made a mistake, तो आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। ओके, अब देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट आपके पास में है veterinarians usually give dogs an anaesthetic so that they may not cry out in pains, ठीक है ना। तो ये आपको बताना है कि यहाँ पे आपके पास में क्राई आउट इन पेन की जगह पे क्या यूज होगा, फ्लिप, येल्प या पुर या नो इम्प्रूवमेंट। तो यहाँ पे जो आपके पास में है क्राई आउट, क्राई आउट का मतलब होता है मांग करना, ठीक है ना, मांग करना। और यहाँ पे यूज करना है आपको येल्फ, इसका मतलब होता है तीखी आवाज में भौंकना, वाई ई एल पी, तीखी आवाज में भौंकना। ओके, सो यहाँ पे इसकी जगह पे आपको यूज कर लेना है क्राई आउट पेन, इसकी जगह पे येल्फ कर लेना है, may not yelp, cry out in pain, यानी कि वो तीखी आवाज में ना भौंके, इसके लिए उन्हें एनेस्थेटिक दिया जाता है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, आंसर हो जाएगा इसका बी ऑप्शन। अब देखिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट आप यहाँ पे देखिए पी क्यू आर एस पैराजम्बल से रिलेटेड है आपके पास में क्वेश्चन, तो इसको आराम से पढ़िए और इसका आंसर ढूंढिए। तो वीडियो पॉज करके आप लोग सोच लीजिए, और आप लोगों ने जब सोच लिया है तो इसका आंसर बता दूं, इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। तो देखिए किस तरह से ये सेंटेंस बनना था, the transition from, transition from यहाँ पे होगा पहले पी, स्कूल टू कॉलेज, स्कूल से कॉलेज में जो ट्रांजिशन होता है वो कैसा होता है, इज डिमांडिंग, डिमांडिंग होता है। उसके बाद में सो वन मीट, डिमांडिंग होता है इसलिए वन मस्ट, मस्ट, उसके बाद में हो जाएगा आपके पास में One must meet it, meet it without expectation, जो डिमांडिंग होता है इसलिए कोई भी इससे क्या होगा, बिना डिमांड के मीट मिल सकता है, ठीक है ना, विदाउट एक्सपेक्टेशन। तो यहाँ पे आपके पास आंसर हो जाएगा इसके पास में पी एस आर क्यू, ये बी ऑप्शन में दिया गया है, आंसर हो जाएगा इसका। ओके, सो अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट अब यहाँ पे देखिए इसको क्या करना है, चेंज इनटू कॉम्पेरेटिव डिग्री। देखिए एडजेक्टिव का ही फॉर्म है ये, पहले हमने कुछ क्वेश्चन देखे थे सब एडजेक्टिव में कन्वर्ट करना, उसके बाद सुपरलेटिव डिग्री, अब कॉम्पेरेटिव डिग्री के क्वेश्चंस लेते हैं। देखिए ग्रेव आपके पास वर्ड है, जी आर ए वी ई, इसका मतलब होता है आपके पास में कब्र या समाधि। ओके, सो अभी आपको बताना है इसका प्लूरल क्या होगा। सॉरी प्लूरल नहीं है, इसका डिग्री चेंज करना है, कंपेरेटिव डिग्री में इसे बनाना है। तो यहाँ पे देखिए ग्रेव है, ग्रेवर है और ये ग्रेवेस्ट है या मोर ग्रेवर है। तो यहाँ पे आंसर आपको बता देता हूँ, इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, ठीक है, ग्रेवर, क्योंकि ई आर जब लगता है तो कंपेरेटिव होता है और ई एस टी लगता है तो सुपरलेटिव। अब देखो प्लूरल बताना है इसका, कार्गो आपके पास में ये वर्ड है। तो देखिए अगर कार्गो की बात करूँ तो यहाँ पे आपके पास में आप या तो बोल दीजिए माल या आप इसे बोल दीजिए खेप। अब खेप तो खैर रहने दीजिए, नहीं समझ में आएगा आपको। इसको या बोल दीजिए कि जहाज, जहाज का खेप, तब आपको थोड़ा सा समझ में आ सकता है। या आप इसे बोल सकते हैं पोत बाहर, ठीक है ना, जैसे जहाज में कुछ माल लोडेड है तो उसे बोला जाता है। ओके, अब तो समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पे देखिए कार्गो, इसका बनाना है आपको प्लूरल, तो क्या होगा, कार्गोज होगा, कार्गोईज होगा, कार्गीज होगा, कार्गो होगा। तो ये देखिए इसके लिए आंसर आपको बताना था। तो यहाँ पे क्या आंसर हो जाएगा आपके पास में, आंसर आपके पास हो जाएगा बी ऑप्शन। अब देखिए रूल्स मैं यहाँ पे आपको अब इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि मैंने क्या बोला था आपको कि दस, दस practice set आपका जब कंप्लीट हुआ था तो आपको टेलीग्राम में सारे रूल्स मैंने दे दिए हैं और उसी पीडीएफ फाइल में से ये क्वेश्चन भी है, तो डेफिनेटली आपका सही होना चाहिए। वो पीडीएफ फाइल सभी लोग पढ़ लो, आगे भी आपको क्वेश्चन उससे मिलने वाले हैं, ये प्लूरल वाले, ठीक है। तो बी आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा। देखो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चेंज द वॉइस, सिर्फ इतना मिलेगा आपको वहाँ पे, change the voice. Okay, so देखिए क्वेश्चन क्या है, I was recommended another liar. तो यहाँ पे पहले देखना है एक्टिव वॉइस है पैसिव वॉइस है, ये आपके पास पैसिव वॉइस है। देखिए वाज वर आया आपके पास में, तो वाज वर खैर एक्टिव वॉइस में भी आता है, लेकिन ऐसा कोई रूल नहीं है। देखिए यहाँ पे आप देखिए समबडी वगैरह यहाँ पे लगा गया है और ये समबडी जो है पैसिव वॉइस में हट जाता है, तो इसलिए हमने थोड़ा सा अंदाजा लगाया। अब देखो I was recommended another liar, तो यहाँ पे समबडी सभी में लगा है, समबडी रिकमेंडेड, तो यहाँ पे देखिए रिकमेंडेड है, यहाँ तक हमें कोई पता नहीं चला। उसके बाद उसके बाद देखिए आई है, तो आई जो है मी से बना होगा, तो सभी में मी लगा हुआ है, इसमें अनोदर लगा है, इसमें मी नहीं है तो इसमें भी मी है, तो अभी हमें कोई आगे पता नहीं चला। उसके बाद देखिए I was recommended another liar, उसके बाद में रिकमेंडेड मी उसके बाद टू लग गया। देखिए प्रीपोजिशन कुछ भी अगर एक्स्ट्रा होता है तो वो एक्टिव वॉइस से पैसिव वॉइस में जरूर जाता है, तो ये भी नहीं हो सकता, बी ऑप्शन भी। उसके बाद देखो यहाँ पे अनदर है और यहाँ पे लॉयर है, तो यहाँ पे भी अनदर लॉयर है, यहाँ पे भी अनदर लॉयर है, लेकिन इसमें रिकमेंडेड है और इसमें रिकमेंड्स है। रिकमेंडेड यानी कि वी टू है, अब जब वी टू होता है तो वो वाजवर में बदलता है, ठीक है ना, लेकिन यहाँ पे तो रिकमेंड्स है तो ये गलत है, इसमें आंसर हो जाएगा आपका सी ऑप्शन। तो यहाँ पे समझ में आया होगा वाजवर जो है, सॉरी वी टू जो होता है वाजवर में बदलता है एक्टिव वॉइस से पैसिव वॉइस में, तो आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, सी ऑप्शन। तो आई होप आपने डेफिनेटली इसको सही दिया हो। अब देखिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, ओके नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन आज के लिए। अभी देखिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, इसमें आपको बताना है इनडायरेक्ट डायरेक्ट यानी कि नरेशन। तो देखिए सबसे पहले आपको दिया गया है Johan said I shall be twenty one tomorrow. ध्यानपूर्वक पढ़िए, आंसर दीजिएगा इसका। आशा करता हूं कि आपको ये क्वेश्चन सही से बन जाएगा, क्योंकि कोई कठिन क्वेश्चन नहीं है। देखिए सीधा सा क्या करना है, जोहन सेड, तो यहाँ पे सबसे पहली बात तो मैं क्या बोलता हूँ कि इस क्वेश्चंस को आप कैसे अटेम्प्ट करेंगे, सिर्फ टेंस से। तो सेल है, सेल किस में बदलता है, या तो शुड में बदलेगा या वुड में, ठीक है ना। तो सेल या तो शुड में बदलेगा या वुड में बदलेगा। तो इसके लिए आपको क्या करना था कि ये देखिए यहाँ पे देखिए शुड भी है वुड भी है, लेकिन एक चीज़ यहाँ पे क्या फोकस करना है कि यहाँ पे आई है, आई हमारा फर्स्ट पर्सन है, तो ये किसके अनुसार बदलेगा, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट जोहन है, जोहन के अनुसार ही होगा, तो ही के समान हम यहाँ पे वुड यूज करेंगे, ठीक है। तो शुड यूज करेंगे तो शुड वाले हटा दो, सेल तो बिल्कुल नहीं होगा, शुड वाला भी हटा दो, शुड वाला। अब देखो वैसे ही एक ही बच रहा है, बाकी ये मैं नहीं कर रहा है कि भाई इस सेट में बच रहा है, हो सकता है दूसरे में ना बचे, तो कुछ और इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। लेकिन ये मैं कहता हूँ कि 95% क्वेश्चन जो होते हैं ना वो हमेशा टेंस से होता है, क्योंकि एग्जामिनर जो है इतना क्वेश्चन बना देते हैं आपको कि आप वहाँ पे ढूंढ पाएँ, एलिमिनेट करके आप आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। तो ये था आज का practice set, इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। आई होप आपके अच्छे क्वेश्चंस इसमें बने होंगे। तो कैसा रहा practice set, कैसा इसका लेवल था, क्या आपको इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है, सारी चीज़ें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। उसके अलावा वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा और साथ ही साथ अपने दोस्तों को भी सजेस्ट कीजिएगा कि आप वीडियोस को देखें और साथ में लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। इसके अलावा भी कोई समस्या हो तो आप कमेंट कर देना, और जो लोग नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना, ताकि जब भी नेक्स्ट वीडियो मिले तो आपको नोटिफिकेशन के थ्रू पता चल जाए कि नया वीडियो आ गया है और आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। Thank you so much guys for watching this video. See you soon in the next video. तब तक के लिए bye bye, take care, all the best.